नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अमित जीयर सेंटर में दोस्तों मैं हूँ अमित और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मोटर वाहन अधिनियम 1988 और 2019 से संबंधित मतपूर 30 प्रशनों को तो मेरे साथ बने रहिएगा शुरू से अंतक इस वीडियो में और अपने नॉलेज को एनेंज कीजेगा ताकि आपके एक्जाम के टाइब में आपको दिक्कत ना हो ठीक है तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के इस प्रसन सीरीज को तो आज का जो पहला प्रसन है आटियो के फॉर्म 4A का क्या उप्योग है तो आटियो का जो फॉर्म 4A होता है उसका जो प्योग होता है वो होता है अंतराश्टी ड्राइविंग पर्मिट के लिए ठीक है इसके लिए अंतराश्टी ड्राइविंग पर्मिट के लिए इसका प्रयोग किया जाता है ठीक है चलिए अगला प्रसन देख लेते हैं अगला प्रसन है भारत stage emission standard भारत में कब लाग रुख था यानि कि BS ES ठीक है भारत में कब लाग रुख था तो यह लाग रुख था कब 2000 सन 2000 इसवे में ठीक है चलिए अगला प्रसंद देखते हैं मोटर विकल एक 1988 में कुल कितनी अनुसूचिया हैं तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है कि मोटर वाहन अधिनियम 1988 में कुल कितनी अनुसूचिया हैं तो दो अनुसूचिया हैं ठीक है कितनी तो दो अनुसूचिय मुआबजे के बारे में बताया गया। अगाक्र प्रशन देखते हैं। मोटर वीकल 1988 के पहले द्रिष्टी में किसके बारे में बताया गया में किसके बारे में अभी मैंने आपको बताया तो किसके बारे में बताया गया है तो यहां पर option no.2 correct हो जाएगा यातायात सम्मंधित चिन्हों के बारे में यानि की traffic signals के बारे में बताया गया है ठीक है अगला प्रशन है motor वाहन अधिनियम 1988 के दूसरी नुसूची में किसके बारे में बताया गय दोस्तों एक और important प्रश्ण बनता है कि motor वाहन अधिनियम 1988 में कुल कितनी धाराये हैं ठीक है कितनी है थाई। चलिए हम लोग अगले प्रश्ण पे चलते हैं अगला प्रशन है motor वाहन अधिनियम 1988 कब पारित हुआ था कब पारित हुआ था तो यहां पे options देख लिजी options एकदम मिलते जुलते से हैं तो आपको इन में ध्यान रखना है पहला option है 1 July 1989 ठीक है 14 October 1988 में 1 July 1988 और 1 October 1988 बहुत ही मिलते जुलते इसके options से तो आपको ध्यान रखना है ठीक है दो बाते यहां पर मोटर वहान अधिनियम 1988 कब पारित हुआ था और मोटर वहान अधिनियम 1988 कब लागू हुआ था ठीक है तो पारित और लागू में अंतर है ठीक है तो यहां पर मैंने पूछा है कि मोटर वहान अधिनियम 1988 कब पारित हुआ था तो कब पारित हुआ था तो कब लागुआ था तो यह हुआ था एक जुलाई 1989 में ठीक है रात में वाहन साइड में खड़ा करना हो तो क्या करना चाहिए options है वाहन का हारन बजाना चाहिए पारकिंग लाइट चालू कर लेनी चाहिए हैर लाइट जला कर छोड़ देना चाहिए वाहन के सभी लाइटों को बंद करके छोड़ देना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर जो राइट अंसर है वो है आपका पारकिंग लाइट चालू कर लेनी चाहिए ठीक है पारकिंग लाइट चालू रहेगा तो जो गाडिया अगल ब भूमिका है ठीक है options है learning license के लिए वाहन के पंजिकड के लिए वाहन के स्वामित्यों के हस्तांत्रड के लिए वाहन का fitness कराने के लिए ठीक है तो यहाँ पर option number कौन से ही होगा तो यहाँ पर option number one जो है वो correct हो जाएगा लर्निंग license के लिए ठीक है option number one यहाँ पर correct है ठीक चलिए अगला पसन देखते हैं प्रस्ण है B.S.E.S. का पूरा नाम क्या है तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है option number two यानि कि भारत stage emission standard ठीक है चलिए अगला पसन देख लेते हैं जिस सड़क पर पैदल यात्रियों के लिए चाहिए सड़क के बीचों बीच चलना चाहिए या फिर देख भाल करके पूरे सड़क पर चलना चाहिए कहीं पर भी चलना चाहिए थीक है तो इसका जो right answer है क्या होगा सड़क के बाई और चलनी großes ठीक है चलिए अगला पसंद लेता है यदि आपके वहां से कोई व्यक्ति तकरा कर घायल हो जाए तो ऐसी स्थिती में आप क्या करेंगे और उपस्थित लोगों से दुरगटना के लिए छममागे या घायल व्यक्ति को कुछ रुपए देकर वहां से चले जाएंगे या फिर या उस घायल व्यक्ति को समीब के डॉक्टर के पास ले जाकर चिकिस्सा क कर आएंगे ठीक है चलिए अगला पस निकलेते हैं वहां के लिए प्रदूसर कंट्रोल जो सर्टिफिकेट होता है उसकी बैदता कितनी होती है ठीक है तो यहां पर आपको दो बाते सीखने को भी लेंगे एक तो बीएस फोर के लिए और एक बीएस सिक्स के लिए तो अभी साल के लिए एक साल के लिए और बीएस फोर के लिए बीएस फोर गाड़ियों के लिए कितने समय के लिए वैलिट होता है तो छे मां के लिए वैलिट होता है ठीक है तो चलिए अगला पस निकलेते हैं राश्टी राजमार्गों की सुरक्षा करना किसका अधायत्व होता है ठीक, तो यहाँ पर options है, केंदर सरकार, राज्य सरकार, ग्रीह मंत्राले, केंदर सरकार वो, राज्य सरकार दोरों, तो इसका जो right answer है, वो है आपका केंदर सरकार, ठीक है, चलिए, अगला प्रस्न देख लेते हैं, प्रस्न है, एक ट्रक के केविन में कितने वेक्ति यात्रा कर सकते हैं, यहाँ पर option है, एक वेक्ति, छे वेक्ति, आर्ची में दर्ज वेक्तियों की संख्या, इन में से कोई नहीं, तो इसका जो right answer है, कितने वेक्ति, तो आर्ची में दर्ज, जितने वेक्ति होंगे, बैटने के लिए eligible होंगे, ठीक है, आर्ची में लिखा होता है, क उतने ही वेक्ति उसमें बैठ सकते हैं ठीक है चलिए अगला प्रशन है मोटर वाहन अधिनियम 1988 की किस धारा के अंतरगत वाहन से संबंदित परिभासाओं का उलेख किया गया है ठीक है तो यहाँ पर कौन सा ओप्शन से होगा तो यहाँ पर ऑप्शन नमबर वन जो है वो कर रगुबंसी ठीक है योगिता रगुबंसी जो है भारत की पर्थम महिला ड्राइवर है और साथी अगर बात की जाए पार्वती आरिया की तो पार्वती आरिया जो है एसिया की पहली महिला ड्राइवर है ठीक है इसकी एसिया महादीप की पहली महिला ड्राइवर है ठीक है और वो भी ट्रक की ठीक है ना चलिए अगला प्रस्ण देख लेते हैं चेतावनी देने वाले चिन्हों का आकार कैसा होता है ठीक है तो जो चेतावनी देने वाले चिन्हों का आकार होता है उनका आकार कैसा होता है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है चलिए अगला सारा आपातकालिन गाडियों को रास्ता नहीं देने पर कितने रुपए जुर्माने का प्रावधान किया गया है तो इसका जो राइट आंसर दुस्तों कितना है दस हजार रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा ठीक है चलिए अगला बस देखते हैं एक तरफा जाने वाल अंसर है वो है आपका गाड़ी रिवर्स गियर में नहीं चलाना चाहिए ठीक है एक तरफा जाने वाले शड़क पर ठीक है अगला प्रस्तुत चिन क्या दरसाता है आगे अस्पिताल है आगे ट्रैफिक है रास्ता दीजिए आगे जाना है तो आपने गाड़ियों के आगे देखा होगा बहुत सारे गाड़ियों के आगे लगा होता है जिन ठीक है तो इसका मतलब होता है कि रास्ता दीजिए तो यहां पर और ऊप्सन नुम्बर ठीक हो जायगा अगला प्रसंड देख लेते हैं प्रस्तोत चिन क्या दरसाता है तो यहां पर देखिए एक तरफ का रास्ता खुला है ठीक है यह जो सीधी से जा रहा है यह कटा नहीं है तो इसका मतलब कि इधर से रास्ता चालू है ठीक है जबकि उदर से आने वाले जो रास्ता है वो कटा हुआ इसका मतलब क्या है कि एक तरफ रास्ता चल रहा है ठीक है तो यहाँ पे option number two जो है वो correct हो जाएगा एक तरफ रास्ता ठीक है चलिए अगला प्रसन देख लेते हैं प्रस्तुत चिन्न क्या दरसाता है तो यहाँ पे option number one है cross road, अस्पताल road प्रवेष रोड इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे देखिए आप लोग यहाँ पे क्या दिखाये गया है कि दू सड़के एक दूसरे को क्या कर रही है काट रही है ठीक है तो इसका मतलब यह हुआ क्या हुआ कि यह जो सड़क है यहाँ पर मतलब आगे जाके क्य होंगी क्रोस रोड होंगी रोड एक दूसरी को क्रोस करेंगे ठीक है तो यहां पर आगे जाके क्या हो गई है पतली हो गई है ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो शडग जो है आगे जाके कैसा हो जाएगा पतला हो जाएगा शकरा हो जाएगा ठीक है तो यहां पर चिन्न को देख लिजी पहले तो यहां पर आपसंस में दिये है गती सीमा पर अंकुस समाप्त रास्ता बंद है गाड़ी खड़ा करना मना है और इन में से कोई नहीं ठीक है तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका यहां पर जहां पर भी चिन आपको रास्ते में दिखाई पड़े ठीक हाई पर दिखाई पड़े तो इसका मतलब है क प्रस्तुत चिन्न क्या दरसाता है ठीक है तो यहां पर देखिए आप लोग इस चित्र में देखिए क्या दिया हुआ है तो यहां पर आराम करने के लिए बैट दिखाई पड़ रहा है ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि आगे आराम करने की जगह है ठीक है आगे आराम करने की जगह है इसका मतलब यह हुआ ठीक है ना तो आप्सन नमबर वन जो है वो करेक्ट है यहां पर प्रस्तुत चिंद क्या दरसाता है तो आप लोग इस चित्र में देखिए कि यहां पर क्या बताया गया है तो यहां पर आप देख रहे हैं सड़क जारी ऐसे सीधे और इधर को म मतलब है वह यह है कि आपको दाएं नहीं मुड़ना यहां पर निशेद है और सनमबर फोर जो है वो करेक्ट हो जाएगा अगला प्रस्तुत चिंद क्या दरसाता है तो यहां पर देखिए एक पैदल यात्री है वह रोड को रोड पर चल आपके पैदल यात्री चला है आप आपको जहां पर भी इस तरीके का चिन्न दिखाई पड़े तो इसका मतलब क्या है कि यहां पर पैदल यात्री पार पात है ठीक है जिस पर पैदल यात्री जो है चल सकता है ठीक है और रोड को क्रॉस कर सकता है या फिर रोड के पैलर चल सकता है ठीक है ना तो यहां पर आप दिखाई दे आपको तो इसका मतलब यह होता है कि पुल है और पुल जो है शक्रा है ठीक है यहां पर जो है दिखिए दिखा रहा है इधर इधर भी सड़क है ठीक है इधर भी सड़क है इधर भी सड़क है और उधर भी सड़क है ठीक है बीच में इस तरीके से करके शकरा कर दिये गया है यानि कि यह क्या है इधर तो सड़के हैं इधर भी सड़के हैं यह क्या है पुल वाला एरिया है ठीक है यह पुल वाला एरिया है तो इसका मतलब भी हुआ कि इस तरीके का अगर चिन आपको दिखाई दे तो इसका मतलब होता है कि आगे शकरा पुल है ठीक है आप सावधान हो जाएए और अपने गाड़ी को धीमेगती से लेके जाएए देख भाल के ठीक है ना तो यहां पर ऑप्सन नमबर क्या हो जाएगा वन जो है वो करेक्ट हो जाएगा ठीक है आप लोगों के लिए यह सर्प्राइज क्वेश्चन है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है ठीक है तो बीएस फोर पॉलिशन जाज सर्टिफिकट की अवधी कितनी होती है आपको बताना है कि बीएस फोर की जो गाड़िया थी ठीक है या हैं उनके पॉलिशन जाज सर्टिफिकट की अवधी कितनी होती है यानि कि पॉलिशन सर्टिफि ठीक है और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए नोटिफिक्शन बेल को भी प्रेस कर देजीगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइबाइब टेक केर